वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें और उस लाल बटन दबाकर मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन जरूर सेलेक्ट कर लें ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।
हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल VR Navodaya में। दोस्तों आज के इस नई वीडियो में दोस्तों जवाहर नवोदय विद्यालय कक्षा नौ से रिलेटेड जो हिंदी में हर बार क्वेश्चन आते हैं दोस्तों वो इस वीडियो के माध्यम से लेकर आए हूं। दोस्तों आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है और आपको अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है जो जवाहर नवोदय विद्यालय कक्षा नौ की तैयारी कर रहे हैं, ताकि उनको भी एग्जाम में कोई कठिनाई ना हो और वो हिंदी में अच्छे नंबर ला सकें। तो इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं दोस्तों। हम इस वीडियो में टोटल दोस्तों पंद्रह क्वेश्चन होने वाले हैं, आपको लास्ट तक जरूर देखना है पंद्रह क्वेश्चन और इनको नोट भी कर लेना है अपनी नोटबुक में। साथ में एक नोटबुक ले लीजिए दोस्तों, काफ़ी सारे क्वेश्चन है दोस्तों इस वीडियो में जो कि हर बार के एग्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तों। और ये वीडियो बना रहा हूँ खासकर आपके लिए जवाहर नवोदय विद्यालय कक्षा नौ के लिए दोस्तों। ये वीडियो जवाहर नवोदय विद्यालय कक्षा नौ के लिए होने वाली है और वो बच्चे इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना है। और मेरी यूट्यूब चैनल पर जवाहर नवोदय विद्यालय कक्षा नौ से रिलेटेड हर एक जानकारी दी जाती है दोस्तों। आपको सिंपली से नीचे कमेंट करना है तो किस किससे रिलेटेड आपको जानकारी चाहिए, हम उसी से रिलेटेड आपको जानकारी देंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है देख लीजिए, जो क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं दोस्तों? जो क्रिया का मूल रूप को कहते हैं तो धातु कहते हैं। क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? धातु। ठीक है, आपको अच्छे से नोट कर लेना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में स्वर के कितने भेद होते हैं दोस्तों? दोस्तों हिंदी भाषा में स्वर के भेद होते हैं वो कितने होते हैं होते हैं दोस्तों? आपको अच्छे से इसे नोट कर लेना है। ठीक है, ये क्वेश्चन मैं आपके लिए सिंपली सा करवा रहा हूँ। ठीक है, आपको इनको सभी को नोट कर लेना है। उसके बाद आपको देखना है कि किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। ठीक है, ये क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इन्होंने पूछा है हिंदी भाषा में स्वर के कितने भेद होते हैं, तो इसका right answer option number A, दो भेद होते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो मेहनत करेगा वो सफल होगा, इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है दोस्तों? जो मेहनत करेगा वो क्या होगा दोस्तों? सफल होगा। इस वाक्य में सर्वनाम पूछा है, तो ऐसे सवालों में जो सर्वनाम होता है दोस्तों वो क्या होता है? ठीक है, आपको बता देता हूँ, जो सर्वनाम होता है तो वो होता है संबंधवाचक, संबंध होता है। ठीक है, जो मेहनत करेगा सो अवश्य सफल होगा, ये वाले वाक्य हो गए। जैसा करेगा वैसा भरेगा, ये वाले वाक्य हो गए। इस प्रकार के में संबंधवाचक सर्वनाम होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौथा है हमारा, छक्के छुड़ाना मुहावरे का अर्थ है। छक्के छुड़ाना मुहावरे का अर्थ है क्या है दोस्तों? आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। ठीक है, जीत जाना, बुरी तरह पराजित करना, छलांगे लगाना, भाग जाना। छक्के चढ़ाने का अर्थ है तो बुरी तरह परा, पराजित करना, बुरी तरह हराना किसी को। ठीक है, दोपहर में प्रयुक्त समास है दोस्तों। ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में आ चुका है दोस्तों, दो हज़ार बीस के भी एग्जाम में आ चुका है दोस्तों और दो हज़ार अठारह के एग्जाम में आया है क्लास नाइन्थ में। ठीक है, दोपहर में प्रयुक्त समास है, कौन सा समास है दोस्तों? जो दोपहर में प्रयुक्त समास है वो आपको बता देता हूँ कौन सा समास है दोस्तों। इस प्रकार के सवालों में दोस्तों गिनती होती है, जैसा कि आप दोपहर में देख ही सकते हैं कि एक प्रकार की गिनती है, दोपहर में प्रयुक्त समास है। ठीक है, इन्होंने पूछा है तो इसका जो राइट आंसर है तो आपको बता देता हूँ क्या है और आपको अच्छे से समझाऊंगा इसका राइट आंसर क्यों है दोस्तों ये। तो इसका जो राइट आंसर द्विगु समास है दोस्तों। द्विगु समास में दोस्तों गिनती आ जाती है, जैसे पंच पंचकाल, ठीक है, ये पंचकाल, ये ये भी इसका एक उदाहरण है पंचकाल, ठीक है, ये भी इसका एक उदाहरण है। तो इसका राइट आंसर क्या है? द्विगु समास, ठीक है। कर्ता कारक का चिन्ह क्या है दोस्तों? कर्ता कारक का क्या होता है? तो अगर आपने पढ़ा है कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को के लिए, ये दोस्तों पूछा है जैसे कर्ता ने, कर्ता का क्या है ना, कर्ता ने, तो ने कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर बी में, तो बी हमारा राइट आंसर है, ठीक है। हमारे ओनली छह क्वेश्चन हुए हैं, अभी आपको इनको नोट कर लेना है सभी को, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना है और मेरे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्या है दोस्तों ये पे, तो यहाँ देख लीजिए आप, निम्नलिखित में से सूरज का पर्यायवाची शब्द नहीं है। जो सूरज का पर्यायवाची शब्द है तो वो कौन सा है, कौन सा नहीं है इनमें से, ठीक है। इनमें से जो सूरज का पर्यायवाची शब्द नहीं है वो आपको ढूंढना है, ठीक है दोस्तों। इसको बता देता हूँ इसका राइट आंसर क्या है तो सूर्य, सूर्य के पर्यायवाची क्या क्या है दोस्तों आपको पता होने चाहिए सबसे पहले तो इसको अगर कर रहे हैं, इसमें से जो सूरज का पर्यायवाची नहीं है दोस्तों क्या है, तो बता देता हूँ क्या है दोस्तों। सूरज, सूरज का इन्होंने पर्यायवाची पूछा है, ठीक है। इस वीडियो में आपको बता दूंगा दोस्तों सूरज का जो पर्यायवाची क्या क्या नहीं है दोस्तों, ठीक है। आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। तो सूरज का पर्यायवाची होते हैं तो सूरज, प्रभाकर, अंशुमाली, भास्कर, ये तीनों सूरज के पर्यायवाची हैं, ठीक है। और ये लास्ट है हमारा नीरज, वो नहीं है दोस्तों, ये पर्यायवाची नहीं है, ये किसी और का पर्यायवाची है, ठीक है दोस्तों। इसी प्रकार आपको करना होता है एग्जाम में, आपको अच्छे से पर्यायवाची याद होने चाहिए, जैसे कि मुझे याद है तो मैं कर रहा हूँ, आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। ठीक है, आठवां क्वेश्चन देख लीजिए अब क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो पुरुषवाचक सर्वनाम के भेद पूछे गए हैं दोस्तों, यहाँ याद रखिए सर्वनाम के नहीं पूछे गए, तो पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने होते हैं? तीन होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नौवां, आंखें खोलना मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? होश में आना, ठीक है। आपको याद रखना है ऑप्शन नंबर बी है राइट आंसर है, और होश में आना। कमल का पर्यायवाची शब्द पूछा है यहाँ इन्होंने, कमल का जो पर्यायवाची शब्द है तो कौन सा है? कमल, जलज, पंकज, अमर, जलज, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, ऑप्शन नंबर सी मुझे याद है तो मैं आपको करवा रहा हूँ, ठीक है। आपको भी याद करने हैं, आप ही इसको इस प्रकार याद कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। कारक के कितने भेद होते हैं? ठीक है, कारक के भेद पूछे ना नौ, दस, सी ऑप्शन नंबर आठ, आठ दे रखा और यहाँ ग्यारह दे रखा है, तो इसका राइट आंसर तो आठ होते हैं, ठीक है। कारक के कितने भेद होते हैं? आठ भेद होते हैं, कारक के आठ भेद होते हैं। तो वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों, और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जिन शब्दों से एक से अधिक अधिक अर्थ हो उन्हें क्या कहते हैं? अनेकार्थी कहते हैं, आपको पता ही होगा दोस्तों। Option number A right answer हमारा अनेकार्थी, ठीक है। फूले न समाना मुहावरे का क्या अर्थ है दोस्तों? अति प्रसन्न होना, अत्यधिक प्रसन्न होना, option number A right answer है हमारा, ठीक है। और यहाँ ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है अत्यधिक प्रसन्न ना होना, तो ये गलत हो जाएगा और ये भी सभी गलत होंगे। हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। वीडियो कैसा लगा दोस्तों वीडियो को कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और अगर आप भी जवाहर नवोदय विद्यालय कक्षा नौ की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं जवाहर नवोदय विद्यालय से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं दोस्तों। और आपको वीडियो को अच्छे से लाइक करना है दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करना है और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों।